Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज हम डिस्कस करेंगे अबाउट semester 5 ATKT के एग्जामिनेशन के बारे में। तो SEM 5 ATKT जैसे आपको डेट्स दिए गए थे ऑलरेडी, उस बेस पे जो है वो time table हमारे पास फिलहाल यूनिवर्सिटी के वेबसाइट्स पे आपको मिल चुका है। आ, अगर हम SEM 5 ATKT की बात करें तो semester 5 ATKT जो है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है और ये जो पेपर्स है काफ़ी सारे पेपर्स आपके मई महीने में भी जा रहे हैं, लेकिन आपको सारे सब्जेक्ट्स की तो केटी होगी नहीं, कोई भी सब्जेक्ट्स की आपको केटी हो सकती है। मेजर सब्जेक्ट्स जो आपको केटी हो सकती है वो एक तो अकाउंट्स हो सकता है या फिर आपको इकोनॉमिक्स या मार्केटिंग के सब्जेक्ट्स में केटी हो सकती है। अब काफ़ी सारे बच्चों को कन्फ्यूजन हो सकता है कि हमारे सब्जेक्ट्स कौन से हैं, किस दिन हमें पेपर के लिए जाना है। सबसे पहले तो आ, आपके पेपर का जो टाइम है वो है two thirty P M to five thirty P M, मतलब आफ्टरनून के सेशन में आपका ATKT exam जो है वो होने वाला है। Twenty fifth of April is the first date, तो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल को आपका फर्स्ट पेपर रहेगा और आपका जो फर्स्ट पेपर रहेगा that will be financial accounting and auditing, जिसको हम एफ ए के पेपर के नाम से जानते हैं। तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग जिस किसी को भी केटी रहेगा उसको ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल को टू थर्टी से फाइव थर्टी के बीच में पेपर अटेम्प्ट करना है। और क्या-क्या चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, कैसे इस केटी को क्लियर करना है, उसके लिए काफ़ी सारे सेशंस मैं आपको प्रोवाइड कर ही रहा हूँ। तो नीचे एक ग्रुप का लिंक मिलेगा, उसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। last minute revision का ऐप डाउनलोड करना ना भूले। काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पे मैं अपलोड कर रहा हूँ, पेपर्स, कुछ आ, ऐसी चीज़ें जहाँ से बेसिकली आपके नोट्स बनाने में आपको हेल्प हो सकती है। बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये सारी चीज़ों के साथ जुड़ना ना भूलें। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल को आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग का पेपर होगा, मतलब फाइनेंशियल अकाउंटिंग का पेपर होगा। उसके बाद आपका ट्वेंटी फिफ्थ को बाकी भी बहुत सारे पेपर्स है, वो अगर ऑप्शनल्स है वो आपके सब्जेक्ट्स में से रहेंगे तो आप देख सकते हैं। तो मेजर मेजर सब्जेक्ट के बारे में मैं डिस्कस कर रहा हूँ। सेकेंड जो पेपर होगा that will be twenty sixth of April. Again the timing is same, paper code है टू थ्री वन जीरो सेवन और यहाँ पे होगा आपका कॉस्टिंग का पेपर। तो कॉस्टिंग का पेपर आपका ट्वेंटी सिक्स को है, ट्वेंटी फिफ्थ को आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग का पेपर होगा। उसके बाद अगर हम आगे बढ़े, उसके बाद का अगर हम पेपर देखें तो उसके बाद का पेपर हमारा होने वाला है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल। अगर हम ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल की बात करें तो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल को आपका पेपर होने वाला है बिजनेस इकोनॉमिक्स फाइव, मतलब आपका इकोनॉमिक्स का पेपर होगा ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल को। बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो रहे थे कि ये इकोनॉमिक्स पेपर टू और बिजनेस इकोनॉमिक्स पेपर फाइव, तो आपको ध्यान रखना है कॉस्ट अकाउंटिंग आपका ट्वेंटी सिक्स को है, तो इसका मतलब ये इकोनॉमिक्स आपका नहीं है। आपका इकोनॉमिक्स कौन सा है, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल का।
इसके बाद जो होने वाला है that will be twenty eighth of April and that is commerce five. Commerce five मतलब जिसको हम सब्जेक्ट को कहते हैं मार्केटिंग, तो आपका ये मार्केटिंग का पेपर होने वाला है कॉमर्स फाइव का। एम एच आर एम पहले इसको कहा जाता था, marketing and human resource management. तो मार्केटिंग आपका सेम फाइव में होता है, मार्केटिंग के साथ एच आर एम आपका सेम सिक्स में होता है। तो that will be of twenty eighth April commerce five का पेपर होगा। उसके बाद सैटरडे को ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को आपका टैक्स का पेपर होगा। This is an applied component. Applied component अगर आपके पास आपने अगर टैक्स लिया है और अगर आपको टैक्स में केटी है तो ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल को आपका एग्जाम होगा। लेकिन नाइनटीन ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल के बाद डायरेक्ट आपकी एग्जाम देखो आप कभी हो रही है। अगर आपने एक्सपोर्ट मार्केटिंग लिया है और एक्सपोर्ट मार्केटिंग में केटी है तो आपका एग्जाम नाइनटीन्थ मई को होगा। अगर आपने इंश्योरेंस लिया है तो इंश्योरेंस का पेपर बाईस मई को होगा। और अगर आपने कंप्यूटर सिस्टम्स एंड एप्लीकेशंस लिया है तो आपका पेपर जो है वो मंडे को ट्वेंटी सेकेंड मई को होगा। तो this can be your papers. Usually यही काफ़ी सारे बच्चों के पेपर्स होते हैं और भी बहुत सारे पेपर्स हैं अगर आपने बाकी के सब्जेक्ट्स लिए होंगे। जैसे कि अगर हम लास्ट पेपर की बात करें तो लास्ट पेपर जो है वो ट्वेंटी नाइन्थ मई को ख़त्म हो रहा है, purchasing and store keeping twenty ninth May. Twenty fourth May को ई एम एस एस आई का पेपर यहाँ पे दिख रहा है। और अगर आपने कुछ रूरल मार्केटिंग वगैरह दिया है तो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे को आपका पेपर होगा। अगर आपने बाकी के कुछ, अ, पेपर्स लिए हैं जैसे कि इन्वेस्टमेंट एनालिसिस, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, तो ट्वेंटी थर्ड मे को आपका पेपर होगा। ट्वेंटी फोर्थ मो-, अ, ट्वेंटी फोर्थ मे को टी यू का पेपर है, trade uni, uh, unionism and industrial relations का, या फिर ऑपरेशन रिसर्च अगर आपने लिया है तो ट्वेंटी फोर्थ मे को है। तो these are the points. Basically applied components तो सबके अलग-अलग होते हैं, लेकिन, अ, ओवरऑल बाकी के जो पेपर्स होते हैं financial accounting, cost accounting, economics, uh, marketing, ये जो पेपर्स होते हैं नॉर्मली सभी के सेम है। और बाकी के जो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स आते हैं, अप्लाइड कंपोनेंट्स आते हैं, वो डिपेंड करता है हर कॉलेज के ऊपर। तो this is the time table. मैंने, अ, ये time table किस तरीके से है उसके बारे में डिस्कशन किया है। आप अभी प्रिपरेशंस किस तरीके से कर सकते हैं उसके काफ़ी सारे वीडियोस आपको चैनल पे मिल जाएंगे। और ऑलरेडी मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोस सेम फाइव में प्रोवाइड किए थे। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो प्लेलिस्ट बना के रखा है, वहाँ से जाके रिवाइज करें। अभी हमारा एक मेजर फोकस होना चाहिए about, uh, clearing the paper, how to clear, उसके लिए काफ़ी सारे वीडियोस आपको देने वाला हूँ, तो चैनल के साथ जुड़े रहे। अगर पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए, बिकॉज आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस इस चैनल पे मिलते रहते हैं। Thank you very much from this video. Thank you, bye bye all of you.